तो आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं PowerBI. और PowerBI की हमारी पहली क्लास, दूसरी क्लास है। पहली क्लास में हमने आपको बताया था कि PowerBI के अंदर किस तरीके से हम रिपोर्ट वगैरह बनाते हैं और क्या है। अब चलिए PowerBI को समझिए कि PowerBI है क्या। तो जब PowerBI open करते हैं तो एक आपका विंडो मैसेज आता है, उसको आप कैंसिल कर दीजिए, ठीक है। और उसको कैंसिल करने के बाद आपके सामने ये आता है, तो उसको समझिए कि आखिर है क्या। देखिए जैसे Excel में शीट्स होते हैं ना सर, ऐसे यहाँ पे पेजेस होते हैं। Okay sir,
Hmm. Yes sir.
तो आप यहाँ से नंबर ऑफ पेजेस को यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। अब ये जो ब्लैंक एरिया आपको दिख रहा है इसको कैनवस बोलते हैं। मतलब कि जो भी रिपोर्ट बनेगी, जो भी आपकी विजुअलाइजेशन बनेगी, जो भी आपकी डैशबोर्ड बनेगी, वो इसी एरिया पे बनेगी। और तीन टूल्स हैं, पहला है आपका फिल्टर, दूसरा है विजुअलाइजेशन, तीसरा है फिल। ये भी दिख रहा है, ये हाइड भी इस तरह से हो सकता है। अगर ये हाइड हुआ तो आप इसको यहां से क्लिक कीजिएगा। और ये इससे पहले तीन व्यू है आपका। पहला है रिपोर्ट व्यू, दूसरा आपका data व्यू, तीसरा आपका है मॉडल व्यू। रिपोर्ट व्यू में आप रिपोर्ट बनाते हैं, data व्यू में आपके जितने भी data है वो data को देख सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, उस पर फिल्टर लगा सकते हैं, पासवर्ड उसमें फॉर्मूला लगा सकते हैं, वगैरह वगैरह। data मॉडल में हम रिलेशनशिप के लिए इस्तेमाल करते हैं data मॉडल। फिल्टर के लिए होता है, ये विजुअलाइजेशन होता है कि आपको कौन सा रिपोर्ट बनाना है। और फील्ड में जब आप data कनेक्ट करते हैं, जैसे पिवट टेबल में कैसे फील्ड होता है उस तरह से होता है। चलिए एक data कनेक्ट करके हम आपको बताते हैं। तो data यहाँ पे होम टैब में ही आपको data ग्रुप है, उसी में आपको यहाँ पे Excel, Power BI, data set, server, enter data, मतलब कुछ data एंट्री करना चाहते हैं, रिसेंट रिसोर्सेज। देखिए फिलहाल हम Excel से लेना चाहते हैं तो हम Excel पे क्लिक करते हैं और उसके बाद अपनी फाइल को सिलेक्ट कर। अभी इससे कोई मतलब नहीं है कि आपका फाइल 2007 का है, 2008 का, आपके पास Excel कौन सा है, फाइल पे डिपेंड करता है। ये जो फाइल है वो .xlxm, तो Excel के हर तरह के फाइल को सपोर्ट कर लेता है।
ठीक है, तो हमने यहाँ पे अब जो है एक डीडी नाम का फाइल है, इसी को लेके हम ओपन करते हैं। अब ये data को कनेक्ट करेगा और थोड़ा सा टाइम कंज्यूम करेगा। अब इसमें इस data सेट में जितने भी फाइल्स थे वो सारे फाइल्स आपके सामने दिख रहे हैं। अब इसमें हमने इस टेबल को क्लिक किया तो मुझे यहाँ पे इस टेबल का data प्रीव्यू होगा। आप एक बार data देख लीजिए क्या यही data है। उसके बाद सीधे लोड पे क्लिक कीजिए। लोड पे क्लिक करते ही Excel फाइल का data अब आपके इस PowerBI में आ जाएगा और साथ में data आपका लिंक होगा। ध्यान रखिए क्या होगा, data लिंक होगा। क्या होगा? अब देखिए जितने भी फील्ड्स थे वो सारे फील्ड्स आपको यहाँ पे दिख गए। अब आपको क्या करना है, देखिए सिंपल सा यहाँ से विजुअलाइजेशन चूज करना है कि आपको चाहिए क्या। जैसे मान लीजिए मुझे बार चार्ट चाहिए, स्कैट बार चार्ट चाहिए, ठीक है, तो हमने इस पर क्लिक किया। क्लिक करते यहाँ पे आगे इसकी साइज अपने हिसाब से बड़ा छोटा यहाँ पे कर सकते हैं और यहाँ से आपको अपना फील्ड उठाना, जैसे पिवट में उठाता है कि हमने नेम उठा लिया और यहाँ हम क्या करते हैं क्वांटिटी को उठा देते हैं। ये आपका रिपोर्ट तैयार है। और यहाँ वो क्या बोल रहा है,
सर इसके एक्सेस भी चेंज किए जा सकते हैं सर।
समझा नहीं क्या बोले, एक्सेस मतलब
मतलब अगर हम जैसे यहाँ पे है वाई एक्सेस में अगर नेम है तो हम उसे एक्स एक्सेस में भी लेके जा सकते हैं सर।
हाँ, वो तो जब आप उसको ऑनलाइन ले जाएंगे और किसी को शेयर करेंगे तो उस पर डिपेंड करता है, ठीक है ना। अभी तो हम रिपोर्ट बना रहे हैं, एक बात हुई तो जब इसको हम अपलोड करेंगे PowerBI पे, तो वहां पे PowerBI पे हम किसी को शेयर करेंगे तो वहां हम एक्सेस रखेंगे कि वो रीड करेगा, राइट करेगा या व्यू करेगा वगैरह वगैरह।
नहीं नहीं सर, वो नहीं सर, जैसे आपने नेम के अगेंस्ट में क्वांटिटी बनाया सर, तो इसका अगर हम क्वांटिटी वर्सेस नेम भी कर सकते हैं सर, उल्टा भी कर सकते हैं sir.
क्या? हाँ, दिख रहा है ना आपको, आप यहाँ से उठा के रखिए, आपको पिवट की तरह बिल्कुल है, पिवट टेबल जैसे Excel में लगाते हैं ना, जैसे लीजिए यहाँ पे मैंने क्वांटिटी रख दिया और यहाँ पे नेम रख देता हूँ, वैल्यू है,
Okay sir.
समझ ना। तो ये इस तरह से रिपोर्ट बनती है। और भी जैसे एक लगा लिया तो और भी, जैसे मान लीजिए एक आपने यहाँ पे कर लिया तो आप दूसरा टैब यहाँ पे दूसरा भी सिलेक्ट कर सकते हैं, तीसरा भी ला सकते हैं और उसको अपने हिसाब से अरेंज कर सकते हैं। तो इसके बारे में हम बात करेंगे, लेकिन मेन होता है हमारा data कनेक्टिंग, कि हम data कहाँ कहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ गेट data में आइए तो यहाँ पे कुछ कॉमन data सेट्स आपको दिख रहे हैं, है ना,
Yes sir.
कुछ कॉमन data सेट। अगर इसमें से नहीं है आपका तो आप मोर पे आएंगे तो मोर पे आपका एक लिस्ट खुलेगा, इसमें कैटेगरी है, जैसे फाइल, फाइल में Excel, text, XML, JSON, folder से, PDF से और शेयर पॉइंट फोल्डर से data को ले सकते हैं। data सेट की बात, डेटाबेस की बात करें तो SQL, Access, IDBM, MySQL, SAP, HANA, बहुत सारे यहाँ पे डेटाबेसेस है जिससे आप अपने data को कनेक्ट कर सकते हैं। PowerBI की खुद की प्लेटफॉर्म की बात करें तो PowerBI की data सेट्स होते हैं, PowerBI के data फ्लो होते हैं, कॉमन data सर्विसेज है PowerBI के, और यहाँ पे platform data flow. Azure application से लेते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एक अजूरे होता है उससे लेते हैं।
Yes sir, yes sir. Azure होता है सर।
एक बार दो गो पेज ले लिया था।
ठीक है, ऑनलाइन सर्विसेज में जो हमारी ऑनलाइन सर्विसेज है उसका यहाँ पे सब सीक्वेंस।
सुनिए, इसे मत रखिए, छोड़िए उसको कैंसिल कर देते हैं। अब इसको ले जाइए सीक्वेंस में नहीं है, जो पेज आपका नहीं है वो पेज में बताइए, वो नंबर पेज बनेगा, ठीक है। तो समझ में आया सर अनिरुद्ध जी आपको ये?
Yes sir.
तो आप पहले से फाइल लेके आइए, जैसे कि excel की फाइल तो है ही आपके पास, नोटपैड की फाइल बना लीजिए, ठीक है ना, सीएसवी फाइल बना लीजिए, एक्सएमएल की फाइल या जेसन की फाइल कहीं से डाउनलोड कर लीजिए, डेटाबेसेस अगर है जैसे एक्सेस के डेटाबेस कुछ बना लीजिए, एसक्यूएल वगैरह तो होगा नहीं आपके पास।
नहीं सर।
अदर सर्विसेज में वेब है, वेबसाइट, दो चार वेबसाइट चुनिए जहां से data आप लेके आएंगे, ठीक है।
Yes sir.
ये सब करके रखिए, तो कल हम आप सब कनेक्ट करके देखिए, जस्ट कनेक्ट करना है, इसमें कुछ खास है नहीं, समझ गए ना।
Yes sir.
आप ट्राई कीजिए और आपको जो आपसे ना हो वो मुझसे पूछिएगा, हम आपको कल की क्लास में बता देंगे, क्योंकि आज लेट हो गया, क्योंकि 9 बजे किसी और का टाइमिंग है। मैंने सोचा 8:30 से शायद 2 घंटे आप लेट हो गए आने में,
अच्छा।
ठीक है। हेलो।
Yes sir. Yes.